नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम Class 10th board examination के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पर बात करेंगे, जो कि Class 10th के साइंस के Chemistry भाग से लिया गया है और बोर्ड एग्जामिनेशन के दृष्टि से यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन हमारा है कि खनिज किसे कहते हैं, मतलब खनिज क्या है। तो प्रकृति में पृथ्वी के अंदर धातुएँ धातुएँ तथा उनके यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं उसको खनिज कहते हैं। जैसे जब पृथ्वी में नीचे आप अंदर खुदाई करेंगे तो उसके अंदर धातुएँ पाई जाएंगी तथा उनके तमाम प्रकार के यौगिक पाए जाएंगे, वही खनिज है। जैसे आप जब गहराई में जाएंगे तो लोहा मिलेगा, कोयला मिलेगा, तांबा, सोना इत्यादि इत्यादि ये सब मिलेंगे, तो ये खनिज के श्रेणी में आ जाएंगे। अब अयस्क क्या है? जिस खनिज से जिस खनिज से किसी धातु को प्रचुर मात्रा में कम व्यय पर आसानी से प्राप्त किया जाए। मान लीजिए कोई खनिज है और उसमें से किसी धातु को बहुत ही प्रचुर मात्रा में और कम लागत के साथ जब खुदाई करेंगे गहराई में तो उसमें पैसा वगैरह इन्वेस्ट करना पड़ता लगता है, तो कम लागत यानी कम व्यय पर आसानी से उपलब्ध हो जाए या प्राप्त हो जाए, उस खनिज को उस विशिष्ट धातु का अयस्क कहते हैं। तो जब आसानी से प्राप्त होगा तो जो खनिज है वो उस धातु का अयस्क है। जैसे एल्यूमिनियस कामा बॉक्साइट, एल्यूमिनियस और बॉक्साइट। खनिज तथा अयस्क में अंतर क्या है, अब देखते हैं। सभी अयस्क खनिज होते हैं, जितने भी अयस्क हैं वो सब क्या हैं, खनिज हैं, परंतु सभी खनिज अयस्क नहीं होते। उसके बाद हम बात करेंगे आघातवर्धन्यता और तन्यता पर। आघातवर्धन्यता धातुओं को पीट कर पतले चादर के रूप में, जब किसी धातु को हम पीट कर पतली चादर के रूप में उसको बढ़ाते हैं तो उसी को हम आघातवर्धन्यता कहते हैं। मतलब आघात करके उस पर हथौड़ी से मार मार के जब पीटेंगे और उसको एक पतली चादर के रूप में, तो वही क्या कहलाएगा, आघातवर्धन्यता। धातुओं के इस गुण को आघातवर्धन्यता कहते हैं। जैसे सोना, चांदी और तमाम हो गए, लेकिन सबसे ज़्यादा आघातवर्धनीय जो धातु है वो सोना होता है। एक ग्राम सोना को आप दो किलोमीटर तक पतली तार के रूप में खींच सकते हैं।
अब तन्यता क्या है? तन्यता धातुओं को खींचकर तार के रूप में बनाना। कोई धातु है उसको पतले तार के रूप में बनाता तो वो क्या है? वो तन्यता कहलाता है। धातुओं के उस गुण को तन्यता कहते हैं। और तन्यता के उदाहरण में सबसे अच्छा उदाहरण सोना का है। पतली रेशे के रूप में एक ग्राम सोना को ही दो किलोमीटर तक ले जा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए तथा बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद।